Good morning to my dear students. Myself Kuldeep Kaur. Now I am going to teach in a sixth class, chapter number four, football match मामा जी के संग, page number twenty eight. Dear students, ये जो चैप्टर है ये एक हास्य कथा है कथा है। ये ईरा सक्सेना के द्वारा लिखी गई है। इसमें एक मामा जी का करेक्टर है, दो उनकी सिस्टर के बेटे हैं गौरव और संजू, और दो टीमें हैं, खतौली की टीम और शहर की टीम। फुटबॉल प्रेमी मामा जी के साथ दो भाई फुटबॉल का मैच देखने जाते हैं। तेज धूप से बचने के लिए मामा जी छाता खोलते हैं। इसके साथ ही जो घटनाओं का क्रम चलता है वो मैच में बाधा डालता है। खिलाड़ियों और रेफरी के बीच बहस का जो जन्म होता है, इसमें क्या होता है वह आप इस हास्य कथा में स्वयं ही पढ़कर या सुनकर समझ सकेंगे। मामा जी जो होते हैं वो अपनी सिस्टर से, अपनी बहन से बोलते हैं कि जी जी आज मैं दोनों खिलाड़ियों को मैच खेलने ले जाऊंगा। यानी कि ये जो बच्चे हैं दोनों, गौरव और संजू, ये उनके मामा जी हैं। तो वो अपनी सिस्टर से बोलते हैं कि मैं इनको मैच देखने के लिए ले जाना चाहता हूँ। तो वो उनकी मम्मी को मनाते मनाते हैं, तो वो गौरव और संजू की मम्मी इसके लिए मान जाते हैं। मामा जी उन दोनों को साथ में ले जाते हैं और छतड़ी को कलाई में लटका लेते हैं और तैयार खड़े होते हैं। तीनों बस में चढ़े जाते हैं और स्टेडियम पहुंचते हैं। आगे पंक्ति में यानी कि एक लाइन में जाकर बैठ जाते हैं। शुरू शुरू में तो जो टीम ने जल्दी से गोल कर दिए थे शहर की टीम ने, और सारा जो वातावरण है वो अच्छे से गूंज उठा था। तो सभी लोग खतौली की टीम के खिलाफ नारे लगाने लगे, जय जयकार करने लगे। और खतौली की टीम ने इसके बाद जोश में आकर ही देखते ही देखते उन्होंने भी स्कोर बना लिया। शहर की टीम से बचाव में खेलने लगे टीम वाले, और खेल जोरों पर पासा पलटने ही लगता था कि एक एक मिनट पर खेल नए मोड़ लेता जा रहा था। सिर्फ अभी दोनों टीमों ने दो दो गोल बना दिए थे, तो आधा घंटा ही मैच ख़त्म होने में रह गया था। अब शहर की टीम जो है खतौली की टीम पर हावी हो गई थी। इसके बाद क्या होता है कि सूरज जो होता है, जहाँ पर मामा जी बैठे होते हैं और वो दोनों बच्चे बैठे होते हैं, सूरज उनके दाईं तरफ से यानी कि राइट साइड से ऊपर आकर ऊपर उठकर चमकने लगता है। उनके यानी कि चेहरे पर धूप पड़ने लगती है।
गौरव और संजू अपनी टीम के सॉरी अपनी टोपी की आँखों के साम, टोपी को आँखों के सामने कर लेते हैं और मामा जी जो होते हैं वो परेशान से नज़र आते हैं और हाथ का साया करके बैठ जाते हैं। उधर मैदान में सेंटर फॉरवर्ड ने फुटबॉल अपने काबू में कर लिया था और अन्य खिलाड़ी भी दूर थे। उनका ये सोचना था कि आगे जाकर जो बॉल है वो लपक लेगा, बॉल डी में होगा तो एक किक फिर एक गोल हो जाएगा। जब आँखों पर हाथ रखकर बैठे हुए मामा जी ने छाते का बटन दबाया और बटन दबाने ही की देर की थी कि जो छाते का डंडा था वो उनके हाथ में रह गया और ऊपर वाला जो छाता है वो हवा में उड़ जाता है। और इसके बाद क्या होता है, वो ठीक एक पैराशूट की तरह खुल जाता है और हवा में उछले हुए बाल के साथ ही जो बॉल ऊपर गई थी खिलाड़ियों की, उसके साथ ही नीचे आने लगता है। जैसे ही बॉल ने नीचे आकर ठप्पा खाया तो एक जो खिलाड़ी था वहाँ पर खड़ा हुआ, उस छतड़ी क्या होती है कि उसके सिर पर गिर जाती है और वो छतड़ी के उससे ही उलझ कर रह जाता है। उसी समय से ही अचानक से सीटी बजती है और मामा जी जो होते हैं उनके बच्चों के वो छाता लेने के लिए मैदान में चले जाते हैं और गौरव चिल्लाकर कहता है कि मामा जी रुकिए, लेकिन वो खिलाड़ी होता है दूसरी तरफ तो वो बहुत ही गुस्से में आता है। वो कहता है छाता तुम्हारा था, मामा जी ने अभी जवाब ही नहीं दिया था, भाई मैं ही बोला था। तो इतने में उसने मामा जी का कलर पक, कॉलर पकड़ लिया और कहा कि मेरा गोल खो दिया है, साथियों इसको घेर लो। और तभी से सीटी बजती है और खतौली की टीम का मैनेजर बोलता है, वो थोड़ा सा प्रसन्न नज़र आता है क्योंकि उनकी टीम को जो था वो गोल नहीं हुआ था। तो इतने में वो कहता है कि देर मत करो, खेल का समय ख़त्म होने वाला है, ज़रा जल्दी से, बहुत ही तेज़ आवाज़ से वो बोला। अभी खेल ख़त्म ही इन्होंने ख़त्म कर, अजी खेल ख़त्म तो हो गया था, जीता जिताया मैच जो है ड्रा हो गया है, खिलाड़ी बोले। तभी दूसरी टीम का जो मैनेजर है वो भी वहाँ पर पहुँचा है। आप तो कहेंगे ही साहब ये तो उसी जगह से शुरू होगा, बॉल दीजिए, अकड़ कर वो थोड़ा बोलता है। तभी से खतौली की टीम का जो मैनेजर होता है वो कहता है ये कौन सी पुस्तक में नियम लिखा है कि जो फुटबॉल का मैच अगर हवा में बॉल गया है तो वहाँ से ही शुरू होगा। तो सभी तरफ से सन्नाटा छा जाता है, एक दूसरे को देखने लगते हैं, मामा जी पर गुस्सा होने लगते हैं। तो खिलाड़ियों से घिरे सीने से जो छतड़ी होती है वो मामा जी सीने से छतड़ी को लगा लेते हैं और खिलाड़ी फिर बहुत ही खिसियाकर बोलते हैं कि ठीक है खेल शुरू करो। और खतौली की टीम ने मैनेजर को इसमें से कोई आपत्ति नहीं थी, तुरंत मान लिया था। शहर की टीम के मैनेजर ने भी धकेलते हुए कहा था, भाइयों बेधड़क होकर गोल करो, बाधा हट रहा है। उत्तर की प्रतीक्षा किए बगैर ही मामा जी की बाँह पकड़कर बाहर ले जाने लगा। गौरव और जो था, गौरव और संजू जो था वो चुपचाप बैठा उनके पीछे पीछे हो लिए। तो इस तरह से जो था मामा जी के छाता के कारण, छाते के कारण बहुत ही खतौली की टीम को जो हार का सामना है वो नहीं करना पड़ा। Thanks and have a nice day.